सदगुरु KABIR साहेब की वाणियों में मुख्य ग्रंथ बीजक है। इस बीजक में 11 अध्याय है, 11 प्रकरण है। पूरे बीजक पर चर्चा कुछ दिनों में नहीं हो सकती है, इसलिए मैं चाहता हूं कि साखी प्रकरण सबको अनुकूल होगा, सरल होगा और जितनी साखी तक चर्चा की जा सके हम उसमें प्रयास करेंगे कि अधिकतम चर्चा की जा सके। खास चर्चा इसमें ये होगी, जो सदगुरु KABIR साहेब जिस शैली में कहना चाहते थे, लोगों को बताना चाहते थे, पूरा पूरा प्रयास वो हम करेंगे। और जो व्याख्या चर्चा होगी वो चर्चा हमारे सदगुरु श्री अभिलाष साहेब जी के जो उनके व्याख्या है, ग्रंथ है, उन्हीं के आधार पे चर्चा की जाएगी। क्योंकि SADGURU ABHILASH SAHEB JI ने पहले टीका लिखे, टीका का 4 संस्करण हुआ। उसके बाद फिर उसके बीच बीच में साहेब साखी पर, पद पर अपने प्रवचन कहते गए। फिर साहेब ने बहुत अध्ययन मनन करने के बाद टीका लिखने के 20-25 वर्षों के बाद फिर से साहेब ने संशोधन पूर्वक संशोधित बीजक व्याख्या बनाया और वो इतना प्रसिद्ध हुआ, इतना प्रसिद्ध हुआ कि आज 22 संस्करण हो चुका है। 2000 पृष्ठों के पुस्तक का 22 संस्करण होना ये बहुत बड़ी उपलब्धि कहलाती है। ऐसे बैठिए, इतनी बड़ी उपलब्धि कहलाती है, इतनी बड़ी उपलब्धि कहलाती है वो कि छोटी छोटी पुस्तक लोगों का एक दो भजन बनाते हैं वो बिक नहीं सकता। और मेरा ख्याल है पूरे ALLAHABAD में जितने 150-200 पुस्तकें का संपादन वहाँ पे छपाई होती है, उसमें इतना एक दो पुस्तकों को छोड़ करके सबसे ज़्यादा बीजक व्याख्या जो मुख्य ग्रंथ है उसका ही संस्करण ज़्यादा हुआ है।
और उसी का अध्ययन मनन हम जब से घर को छोड़े हैं, गुरुजी के शरण में आए हैं, तब से उसका ही अध्ययन मनन चिंतन होता है, लोगों के बीच में कहा जाता है और उसी पर मैं चर्चा करूंगा। खास बात यह है, सुनने वाले तो सुन लेते हैं, किंतु कहने वाले की एक बड़ी समस्या यह है कि उसको हम कितना आप लोगों के दिल में उतार सकें। खास बात वो होती है। प्रवचन तो अलग चीज है, प्रवचन अलग है और पढ़ाई अलग है। मैं पढ़ाई के सिस्टम से अपनी बात को कहूँगा कि कोई पद हम उठाएंगे, कोई साखी उठाएंगे, तो कम से कम जो जितनी साखियां हम कहेंगे उसको याद हो जाए, भूले मत, उसके अर्थ को हम अच्छी तरह से समझ जाएं, उसके बाद फिर अपनी बातें जो कहने होगी उसमें कहेंगे। तो SADGURU ABHILASH SAHEB JI ने जो बातें रखी है और बिल्कुल निकट, वैसे बीजक की व्याख्या 2-3 दर्जन से कम नहीं हुआ। बहुत लोग बीजक की टीका किए, बहुत लोग किए हैं, किंतु जो सदगुरु का जो बीजक है उतना प्रसिद्ध और उतने सार ग्रहित और बिल्कुल जो 2-4 कक्षा पढ़े होंगे वह भी समझ जाए और निरंतर के जो सत्संगी भले न पढ़े हों, किंतु यदि वो सत्संगी जीव है, समझदार है, तो वह आदमी भी उसको सब बहुत सरल रूप से समझ सकते हैं। इस रूप में साहब ने उसकी व्याख्या की है, टीका भी है, व्याख्या भी है। ये बीजक कैसे बना, इस पर थोड़ी 1-2 मिनट चर्चा कर दूं। सदगुरु कबीर साहब लिखे नहीं है, मसिकागज छुओ नहीं कलम गहो नहीं हाथ, चारों युग का महात्म कबीर मुखही जनाई बात। ये जो बातें इसी बीजक में ही एक साखी है। मैं स्याही, कलम, दवात और कागज ये हाथ में नहीं लिया, किंतु चारों युगों से जिसकी चर्चा होती है उस चर्चा को मैंने बोला, मुख ही जनाई बात, मुख से उनको कहा हूं, लिख करके नहीं कहा। चारों युगों में किसकी चर्चा है? चर्चा उसकी होती है जो चर्चा करने वाला है। चर्चा कौन करता है? अंदर में बैठा जो चेतन आत्मा है वही चर्चा करता है। सुनता कौन है? जिसके जिसके दिल में बैठा हुआ वही चेतन आत्मा है, वही सुनता है। जड़ पदार्थ नहीं सुन सकता।
ये बीजक की व्याख्या की यही खासियत है। कबीर साहब जब बीजक चालू करते हैं तो खास भूमिका बता दूं, किसकी याद करके चालू करते हैं। जैसे कोई पुस्तक लिखता है तो अपने इष्ट की याद करता है, उसके बाद लिखना चालू करता है। या जैसे हम लोग अभी संबोधन में कहे, संबोधन करते हैं ना, कोई बोलते हैं तो सामने कुछ होता है, उनका नाम लेकर के संबोधन करते हैं। और जो लोग कुछ इष्ट मानते हैं, अलग गुरु मानते हैं, गुरु की वंदना करके अपनी बातें कहते हैं। तो कबीर साहब भी अपने इष्ट की याद करके बीजक चालू करते हैं। अब वो पता नहीं चलता है, लोग समझ नहीं पाते हैं कबीर का इष्ट कौन है। कबीर का इष्ट है अंतर ज्योति। अंतर ज्योति। जैसे वेद में, वेद जब चालू करता है तो वेद के जो ऋषि हैं, वैदिक ऋषि, वो अग्नि की उपासना करते हैं। अग्नि मतलब बाह्य ज्योति। बाह्य ज्योति कौन है? ये सूरज है, खास तो हमारे लिए सूरज है। और सूरज से निकले हुए जितने प्रकाश हैं वो सब किसके पर्यायवाची हैं? सूरज के प्रकाश। ये बाह्य ज्योति है। अभी सूरज निकला हुआ है, किंतु सूरज को ये पता नहीं है कि सकरी गांव में और इस आश्रम में कुछ हो रहा है। क्यों उनको पता नहीं है? उसका कारण है वो जड़ है। जड़ में जड़ शक्ति तो होती है, किंतु चेतना शक्ति नहीं होती है। जड़ में जड़ शक्ति होती है किंतु चेतना शक्ति नहीं होती। चेतना शक्ति का काम क्या है? जिसमें चेतना होती है उसके खास लक्षण है कि वो जानने की शक्ति उसके पास होती है। जानने की शक्ति। जड़ और चेतन की बिल्कुल एक ही लाइन में हम यदि अंतर बताएं कि उसमें क्या अंतर है, जड़ किसको कहेंगे और चेतन किसको कहेंगे। जड़ में जड़ता है, मतलब बोध जिसमें नहीं होता है उसको जड़ता कहते हैं। और चेतन में क्या है? चेतनता है, मतलब जानने की शक्ति है। और जिसमें जानने की शक्ति है वो खुद को भी जानता है और दूसरे को भी जान सकता है, क्योंकि जानने की शक्ति है उसके पास। खुद को भी जानता है और दूसरे को भी जानता है। इतना बड़ा मकान आश्रम होते हुए भी ये आश्रम को पता नहीं है कि आश्रम में कौन लोग रहते हैं और क्या क्या होता है, किंतु किसको पता है?
चेतन को पता होता है, आश्रमधारी को पता होते हैं। और उस आश्रमधारी को जो फोटो लगा है उसको नहीं, जो फोटो लगे हैं बहुत से, उस फोटो वाले को पता नहीं। किसको पता है? सचमुच जागृत है, जीवता है। इसलिए कबीर पंथ में कबीर साहब ने जीवता की पूजा की, जिंदा की पूजा करो। वो जिंदा कौन है? अंतर ज्योति। सबके अंदर में जो बैठा हुआ है उसी को अंतर ज्योति कहते हैं, उसी को कबीर साहब राम कहते हैं, उसी को जीव कहते हैं, उसी को चेतन कहते हैं, उसी को साहेब कहते हैं, पंछी कहते हैं, राम कहते हैं, रमैया राम कहते हैं। 3 दर्जन से ज़्यादा शब्दों से उसका साहेब ने इसी बीजक में, बीजक के बाहर जाने की जरूरत, इसी बीजक में 3 दर्जन से ज़्यादा शब्दों से उसका नाम लिया है। उस नाम क्या है? असली नाम क्या है? अंतर ज्योति। बाह्य ज्योति क्यों हमको नहीं जान सकता? क्योंकि उसमें जड़ता है, उसमें चेतन शब्द नहीं, चेतन उसमें है ही नहीं, जानने की शक्ति नहीं है। अंतर ज्योति में क्या है? जानने की शक्ति। तो साहब ने अपने इष्ट का नाम लेकर के, इसलिए बीजक का खास अर्थ है कि चेतना को जागृत करो, जड़ की आसक्ति को छोड़ो और चेतना को जागृत करो। पहली यहां से बीजक चालू होता है, अंतर ज्योति से चालू होता है। उस अंतर ज्योति में दो खासियत है मनुष्य की, क्योंकि दूसरे प्राणी को शिक्षा नहीं दी जाती, वो स्वतः दूसरे प्राणी जो है उसमें प्रकृति की ओर से, कुदरत की ओर से स्वाभाविक उसमें जो जो करना है जिंदगी में वो सब उसके पास कला कौशल है, किंतु आदमी के पास कुछ भी कला कौशल नहीं। उसकी चर्चा हम साखी में चर्चा करेंगे। आदमी के पास एक चीज है, वो क्या चीज है? सोचने की शक्ति। तो आदमी के पास दो शक्ति है, एक तो बोलता भी है और एक सोचता भी। जो सोचता है उसको बोल करके व्यक्त कर सकता है। ये आदमी के पास दो खासियत है और उसी खासियत को साहब ने पूरा बीजक में रखा है। हम आपके बीच में साखी प्रकरण को चालू करना चाहते हैं। 11 अध्याय में शुरू में कहा कि बीजक में 11 अध्याय रखा गया है, अलग अलग प्रसंग का अलग अलग उसका भाव है। साखी है तो साखी का अर्थ ही होता है साक्षी। साक्षी का अर्थ होता है देखने वाला। जैसे कोई घटना हो जाती है तो घटना तो बन गई, किंतु जानता कौन, देखा कौन, उसका गवाही कौन है? साक्षी। आजकल तो और बहुत ज्यादा हर काम में साक्षी की जरूरत है।
कोई गवर्नमेंट को कोई अर्जी करो तो साक्षी कौन है, इसकी भी साक्षी चाहिए। आजकल तो सब चीज में साक्षी की जरूरत है। वो साक्षी कौन है? आप हैं, अंदर बैठा हुआ चेतना। और वो साक्षी को ही दूसरा नाम कबीर साहब ने साखी रखा है। साखी आंखी ज्ञान की समुझ देख मन माहि, और बिन साखी संसार का झगड़ा छूटत नाहि। ये जो साखी जो कह रहा हूं, ज्ञान की आंखें हैं। अब ज्ञान की भी आंखें। वैसे बीजक में जहां पर भी साहेब ने कहा है, ऐसे दुनियादारी के लोगों को कहा जाता है कितनी आंखें हैं आपके, तो क्या बताओगे? दो आंखें कहेंगे ना, एक दाएं और एक बाएं। किंतु कबीर साहब दो आंखें नहीं कहते। कबीर साहब कौन सी आंखें कहते हैं? दो आंखें और बताते हैं। वो आंखें कौन है जानते हो? विवेक और विचार, जिसको प्रज्ञा चक्षु कहा जाता है। प्रज्ञा चक्षु। वैसे प्रज्ञा चक्षु का अर्थ रूढ़ शब्द हो गया है कि जो लोग आंख से नहीं देख पाते, फिर भी वो भी तो हर चीज का अनुभव करता है, केवल रूप का अनुभव नहीं करता, किंतु बढ़िया से सोच सकता है, बढ़िया से सुन सकता है, बढ़िया से बोल सकता है। एक से एक कलाकार भी हैं, एक से एक लेखक भी हो गए हैं, भले वो आंखों से नहीं देख पाता, किंतु यहाँ प्रज्ञा चक्षु का अर्थ है जो विवेक और विचार करता है। दो आंखें कौन है? विवेक और विचार। दो आंखें तो ये दिख रहा है, और दो आंखें कौन है? विवेक और विचार। उसी को कबीर साहब ने कहा साखी आंखी ज्ञान की। वो ज्ञान की जो अंदर में बैठा हुआ साक्षी है, वो ज्ञान की आंखों से हमको शिक्षा देता है। हर प्राणी के पास में है। और उस ज्ञान की आंखों को किसके बीच में चर्चा की अब साहब? लोगों के बीच में चर्चा की है। पूरा बीजक या पूजे कबीर वाणी, बीजक के अतिरिक्त भी और कबीर साहब की बहुत सी वाणियां हैं, किंतु बीजक का जो है, बीजक में कहीं पर भी घालमेल नहीं किया, इसको इधर उधर कुछ कर नहीं सके हैं लोग। और वाणियों में अपना अपना जोड़ करके उसमें जोड़ते चले गए हैं, उसमें थोड़ा सा इसलिए विचारणीय विषय कई ठो हो जाता है। कबीर के नाम से कई जगह भजन बहुत इधर उधर बना चुके हैं, इसलिए विचारणीय विषय और कबीर साहब के रहते रहते भी कई लोग कर दिए उसको। मोसी ढारे ढेकलू सींचे और की क्यार, कबीर साहब ने उसमें खुलासा भी किया है। लोग मेरा नाम लेते हैं, मेरे खेत का मेरे कुएं का पानी तो निकालते हैं, किंतु मेरे खेत में उसमें जाना चाहिए पानी तो कहाँ जाता है? वो दूसरे के खेत में जाता है। ऐसे कबीर साहब के समय में भी करते रहे और आज भी करते हैं। तो वो बात नहीं है, खास बात यहाँ पर है, कबीर साहब चर्चा की, किसी से तो चर्चा की होगी ना, लिखा नहीं है तो कबीर साहब बोले हैं, तो बोले किसके बीच में है? आदमी के बीच में ही बोले हैं। तो आदमी कौन कौन आए? कभी पंडित आए तो पंडित को संबोधन किया, मुल्ला जी आए, काजी जी आए तो उनको भी संबोधन किया। और ज्यादा से ज्यादा संबोधन किए हैं संतों के बीच में और भक्तों के बीच में। आप लोग सुने होंगे कहीं KABIR सुनो भाई साधु। साधु के बीच में जितना ज्यादा चर्चा KABIR साहब किए हैं और किसी के बीच में नहीं की। ऊपर आकाशी देवी देवता के नाम से तो एक भी पद, हे देवता आओ मेरी बात को सुनो, ऐसा कहीं पर भी एक भी शब्द KABIR साहब ने नहीं कहा। एक पद आता है उसमें, शिव काशी कैसी भई तुम्हार, ऐ शिव जी तुम्हारी काशी का क्या हालचाल हो गया है। ऐसे वहां पर शिव को संबोधन करके चर्चा करते हैं, किंतु वहां पर शिव को संबोधन करके क्या उसकी शिव जी ने, शिव के नाम से जो लोग महापाखंड करते हैं, काशी में जाकर के मुक्ति मिलेगी ऐसी जो चर्चा करते हैं, वहां पर शिव जी को कह रहे हैं देखो आपके नाम से कैसे कैसे लोग आपके ही चेला लोग कर रहे हैं। ये संबोधन में बड़ा अद्भुत ढंग से है। जब उस पद पे कभी चर्चा होगी तब चर्चा करेंगे। खास बात यह है, बीजक किनके बीच में चर्चा हुई है? आदमी के बीच में चर्चा हुई है। इसलिए पूरे बीजक में पंडित के संबोधन है, काजी को संबोधन है, भक्तों को संबोधन है, जो बंधा हुआ जीव है उसको संबोधन है, ब्राह्मणों को संबोधन है, ज्ञानियों को भी संबोधन है। और वो संबोधन कौन है? वो चेतना है। अंदर में कौन बैठा है? चेतन बैठा है। उसी चेतन के व्याख्या के रूप में ये पूरा बीजक चलता है। कोई आकाशी देवी देवता के नाम से बीजक की व्याख्या कहीं पर भी नहीं होती। सृष्टि क्रम के रूप में भी जो लोग मानते हैं उसकी भी चर्चा दूसरे ढंग से साहेब करते हैं। कोई सृष्टि को बनाने वाला, इसके संचालन करने वाला, ऐसा KABIR साहब नहीं मानते। इसी बीजक से ही खुलासा होगा। खास बीजक की अब हम चालू करना चाहते हैं कि साखी प्रकरण है। साखी के पहले ही बता दिया, साखी मतलब साक्षी। और दूसरे दिन जब आप लोग आएंगे तो हो सके तो बीजक साथ में रखोगे तो बहुत जल्दी उसको समझ आएगा। मूल बीजक साखी प्रकरण में पहली साखी जिस पर बहुत चर्चा होती है, बहुत से लोगों में बातें भी चलती है, उस पर हम अब चर्चा करना चाहेंगे। जहिया जन्म मुक्ता हता तहिया हता न कोय, छठी तुम्हारी हूँ जगह तू कहाँ चला बिगोय। इस ऐसा लाना, वो वाला लाना।
साहेब कहते हैं जहिया जन्म मुक्ता हता। मैं पहले ही शुरुआत में कह दिया हूं, कबीर साहब किसी आदमी के सामने बोला है, चाहे वो जिज्ञासु हो, चाहे संत हो, चाहे मुमुक्षु हो, उसके बीच में साहेब चर्चा की। ये पद ऐसा लगता है, मैं गुजरात से आया हूं, कुछ गुजराती भाषा का अध्ययन है, जानता हूं। इसमें हता शब्द जो है, गुजरात में हता कहते हैं। किसको कहते हैं हता जानते हो? भूतकाल की बात। जैसे हिंदी में था, थे, थी, ऐसा नहीं पढ़ाया जाता है हिंदी में, ये भूतकाल में पढ़ाते हैं ना, है? और वर्तमान काल में क्या पढ़ाते हैं? है, करता है, करती हूँ, करता हूँ, खाता हूँ, पीता हूँ, ये वर्तमान काल का हो गया। और भविष्य काल में क्या करेंगे, खाएंगे, पिएंगे, जाएंगे, रहेंगे, गागेगी कहते हैं। किंतु गुजरात में जब उसको भूतकाल में कहा जाता है तो हता, हतु, हती, ऐसा वहां चलता है। जहिया जन्म मुक्ता हता, हता शब्द है। इसका मतलब ये होता है कि जब कबीर साहब गुजरात गए थे, कबीर साहब गुजरात में कई बार गए हैं, 4 बार का तो पूरा हिस्ट्री मिलता है, उसका इतिहास मिलता है। कबीर साहब 4 बार गुजरात गए हैं, जगह जगह घूमे हैं। कबीर बड़ तो उसके नाम से प्रसिद्ध ही है। अभी मैं 10 दिन पहले कबीर बड़ और घूम करके आया हूँ, कुछ लोग आए थे उसको ले गया था। कबीर बड़ का जो है वो तो इतिहास है। कबीर बड़ के बाद भी साहेब जी गुजरात गए रहे होंगे। ठीक है, नहीं ज्यादा ऊंचा नहीं।
तो कोई गुजराती भाई साहेब के सामने आए होंगे, पूछे होंगे, कुछ प्रश्न हुआ होगा। कई जगह KABIR साहब से प्रश्न किए हैं, शंका समाधान हुआ है। उस समय जमाना भी यही था, आप बहुत ज़्यादा माइक लगा करके बड़ी बड़ी सभा होने का वो जो भागवत कथाकार होती है उसके तो, किंतु संत परंपरा ऐसी थी, अपनी बातें लोग आए और पूछते गए, कहते गए। KABIR साहब के सामने निश्चित रूप से कोई जिज्ञासु आता है और प्रश्न करता है। प्रश्न क्या करता है? KABIR साहब से पूछते हैं, देखिए जो प्रश्न करता है वो कोई जिज्ञासु है। प्रश्नकर्ता कौन है? कोई जिज्ञासु है, मुमुक्षु। मुमुक्षु और जिज्ञासु में अंतर क्या है थोड़ा बता दूं। मुमुक्षु उसको कहते हैं जो मुक्ति की इच्छा करता है, कल्याण की इच्छा करता है, और जिज्ञासु उसको कहते हैं जो जानने की इच्छा रखता है, बस जान जाता है, आगे करना है कि नहीं करना है वो अलग बात हो जाती है। जो जानने की इच्छा रखता है, समझने की इच्छा रखता है, वो कौन है? जिज्ञासु। मुमुक्षु कौन है? जब जान जाता है कि बंधन क्या है, मुक्ति क्या है, ये संसार के झंझट में फंसे रहने से क्या क्या झंझट है, वो सबको समझ करके इससे मुक्ति की इच्छा करता है, उसको मुमुक्षु कहते हैं। KABIR साहब के पास कोई जिज्ञासु आकर के प्रश्न करता है, वो प्रश्न यहाँ पर नहीं है, मैं अपने ढंग से आपको समझाने के लिए कह रहा हूं कि वो प्रश्न करता है कि गुरुदेव ये जो जीव है ये कब से बंधन में पड़ा है? बंधनों या ये KABIR साहब जी कि ये जो जीव है ये बंधन कैसे बनाता है, बंधन कैसे बनता है? सब कोई बंधन में है ना, सब कोई हम बंधन में है, तो कैसे ये बंधन बनता है? तो उसका उत्तर साहब बहुत सुंदर ढंग से दे रहे हैं, जहिया जन्म मुक्ता हता। जहिया मतलब उत्तर प्रदेश में चले जाइए, जहिया यहाँ जाएंगे, जहिया वहाँ, जहिया जहिया बहुत कहते हैं। सूरत में एक उत्तर प्रदेश के भाई थे जो बाम वगैरह बेचते थे, अब है कि नहीं उसका शरीर बहुत ख्याल नहीं है, किंतु जहिया वहाँ गया था, जहिया वहाँ गया था, ऐसा वो जहिया शब्द बहुत उपयोग करते हैं। ये जौनपुर के आसपास ज़्यादा, बनारस जौनपुर के आसपास। जहिया मतलब जब, जहिया मतलब जब, जन्म मुक्ता तो जन्म मुक्त, ये दो चीजें हैं। जब ये जीव जन्म लिया था, हता शब्द है ना, जब मनुष्य जन्म लिया था, या आप पूछने वाला ही खुद पूछ रहा है कि उसको साहेब संबोधन करके कहते हैं जब तुम जन्म लिए थे जब तुम्हारा जन्म हुआ था, ऐसा भी कह सकते हो, जब तुम्हारा जन्म हुआ था तब क्या था? मुक्त थे। किससे मुक्त थे? मनोविकारों से मुक्त थे। जो बच्चा जब जन्म लेता है तो कोई मनोविकार रहता है क्या? कुछ भी। अज्ञानता अलग चीज है, अज्ञानता अलग चीज। यहां पर मनोविकार का रहा, मन का विकार मतलब मन से उत्पन्न होने वाले विकार, उसको मनोविकार कहते हैं। इंद्रियों से उत्पन्न होने वाले विकार को इंद्रियों का, शरीर का विकार कहेंगे। शरीर से भी विकार निकलता है, पसीना निकल रहा है, पेशाब निकल रहा है, हमारे बाल हैं वो है, हमारे नाखून बढ़ जाते हैं, काटते हैं तो भी बढ़ जाता है, टट्टी पेशाब निकलता है, शरीर के विकार है। शरीर में कहीं पर फोड़ा फुंसी हो जाता है उसमें से भी मवाद निकलता है, ये शरीर के विकार है और उसका इलाज किया जाता है, उसका समाधान किया जाता है। ऐसे ही मन का विकार है। मन का विकार क्या है फिर? मन के चिंतन से जो गलत चिंतन है उसी को विकार कहते हैं। काम है, क्रोध है, लोभ है, मोह है, राग है, द्वेष है। और ये केवल मनुष्य में ही नहीं होता, हर खानी में होता है, हर खानी में होता है। तो साहेब कहते जब तेरा जन्म हुआ था, जहिया मतलब जब, जब तेरा जन्म हुआ था तब कोई मनोविकार नहीं था, ना काम था, ना क्रोध था, ना लोभ था, ना मोह था। कुछ होता है क्या? अभी भी तो देखते हैं ना बच्चे को, बच्चे को हम देखते हैं उसके पास ना काम है, ना क्रोध है, ना लोभ है, ना मेरा है, ना तेरा है। ऐसा एक जीव आ जाता है, बिल्कुल अपरिचित जीव जन्म लेता है, तो ऐसा अपरिचित जीव आ जाता है जिसको आप भी नहीं जानते थे, वो तो जानता ही नहीं, आप भी नहीं जानते। इतना अपरिचित जीव के साथ में हम इतना मोह कर लेते हैं, जब मोह करना चालू करते हैं तब विकार पैदा चालू होता है। बच्चा जब जन्म लेता है तब कोई मनोविकार नहीं होता है। साहब कहते तहिया हता न कोई, उस समय तुम्हारे पास एक भी कोई दोष नहीं था। एक अर्थ ये हुआ, मैं इसमें तीन चार अर्थ चलता है, वो तीनों चार अर्थों को मैं बताता हूं। पहला अर्थ इसका मैं कह रहा हूं जो इसमें व्याख्या में नहीं मिलेगा, वो व्याख्या जो है उसमें नहीं मिलेगा, जो मैं सोचा हूं उसके ढंग से मैं कहता हूं, उसके बाद फिर सारी चीजें बताऊंगा। पहला अर्थ यह है कि जब मनुष्य जन्म लेता है या कोई भी जीव जन्म लेता है तो उसके पास कोई मनोविकार नहीं होता है।
तहिया हता न कोई, एक भी उसके पास मनोविकार नहीं होता। दूसरा इसका अर्थ होता है मुक्त जन्म। मुक्त जन्म मतलब जन्म मुक्त, यहां पर है जन्म मुक्ता हता। जन्म मुक्त का अर्थ साहब ने यहां रखा है मुक्त जन्म। मुक्त जन्म मतलब स्वतंत्रता। आपके पास जितनी स्वतंत्रता है मनुष्य के पास, यहां पर स्वतंत्रता का अर्थ कुछ भी कर सको ऐसा नहीं। कुछ भी करने की स्वतंत्रता तो है, किंतु बाद में विवश हो जाते हैं। वह चीजें दूसरे खानियों में नहीं। आपके पास स्वतंत्रता है। स्वतंत्रता मतलब कुछ भी कर सकते हो, सीख सकते हो, जान सकते हो, समझ सकते हो, ये स्वतंत्रता है। आप भजन गायक बनना चाहते हो तो भजन गायक बन सकते हो, प्रवक्ता बनना चाहते हो तो प्रवक्ता बन सकते हो, महात्मा बनना चाहो तो महात्मा बन सकते हो, साधक बनना चाहो साधक साधिका बन सकते हो। और खानी में ऐसा नहीं। ये स्वतंत्रता है यहाँ पर। दूसरा प्राणी पढ़ना चाहे तो भी नहीं पढ़ सकता है, वो स्वतंत्रता उसके पास नहीं। हाँ, उसमें इंद्रियों की खासियत है। हर प्राणी में अलग अलग इंद्रियों की खासियत है। आदमी के पास इंद्रियों की खासियत नहीं है। ये एक जगह और साखी में, इसी में साखी ग्रंथ प्रकरण में हम पढ़ेंगे, मानुष तेरा गुण बड़ा है, मांस ना आवे काज। ऐ मनुष्य, तेरा गुण की विशेषता है, मांस मज्जा हाड़ इसकी कोई चमड़ी का कोई विशेषता नहीं है। अन्य खानियों की विशेषता है। उसके पास जो मानवेतर, जो प्राणी, मानवेतर का मतलब मानव से अलग, उस प्राणी के पास अनेक अनेक प्रकार की विशेषता है, किंतु मनुष्य के पास वह विशेषता नहीं। जैसे कबूतर है, कबूतर के लिए कहा जाता है एक फलांग ऊपर भी उड़ता रहेगा तो नीचे सरसों का दाना है उसको देख लेगी। इतने आंखें आपके देखती है क्या? नहीं देख सकती। जितने हिंसक प्राणी हैं वो अंधेरे में ही अपना शिकार करता है। आपकी आंखों में इतनी ज्योति है क्या? नहीं। इसका मतलब कोई ये मत समझ जाना कि हिंसक प्राणी मतलब मांस मच्छी खाने से आंख की ज्योति बढ़ेगी, ऐसा नहीं है। ये इंद्रियों की एक क्षमता, हमारे जो मनुष्य हैं उसके इंद्रियों की एक क्षमता है, वो क्षमता से ज्यादा आप नहीं कर सकते। किंतु अन्य जो प्राणी हैं उसमें बहुत कुदरती उसके पास विशेषता है, जो जैसे चील है, गिद्ध है, बहुत किलोमीटर ऊपर उड़ता रहेगा फिर भी वहां से अपने खुराक को वो देख लेता है। अरे कुछ नहीं, हमारे भी नाक है और चींटी के भी आंख नाक है, नाक।
किंतु चींटी के जो उसके पास जो क्षमता है किसी गंध को पकड़ने की क्षमता हमारे पास नहीं। कहीं पर भी एक कोई छिपकली मर जाए और कोई चीज मर जाए, वो कहां पर चींटी रहेगी, दल के दल आकर के उसमें अपना वो खुराक बना लेता है, खोज लेता है। कहीं पर भी एक ढेला यदि आप गुड़ का रख दिए, यहां तक कि चींटी में इतनी खासियत है, ऐसे रस्सी तार बांध दीजिए, बीच में भी ऐसे आप गुड़ को लटका दीजिए, चींटी वहां पहुंच जाएगी। कहां से रास्ता मिलेगा वो खोज लेगा। इतनी विशेषता है, वो विशेषता हमारे पास नहीं। एक चींटी को, बिल्कुल छोटी सी चींटी, लोग परेशान नहीं हो जाते, बहुत परेशान। वो चींटी किसी पदार्थ को नहीं पहचानता है, याद रखिए। वो किसको पहचानता है? गंध को, अपने खुराक को। कुत्ता जो है, कुत्ते भी गंध को पहचानता है, चोर को नहीं पहचानता। चोर है कि कौन डाकू है, कौन क्या है, वो उसको पहचानता नहीं। वो पहचानता किसको है? गंध को। आप लोग यहाँ आए अपने घर से चल करके, और जहां जहां आप आए हैं ना, अपनी गंध छोड़ते आए हैं। आश्चर्य है, अपने गंध को छोड़ते आए हैं। आपको किसी भी चीज को, जैसे मैंने इसको छुआ है तो जो कुत्ता आकर के पकड़ लेगा। इस टेबल को जैसे हमारे महात्मा ला करके यहां रख दिया, अब छोड़ दिया, तो जब कुत्ते यदि आएगा किसी कारण कोई, तो वो कुत्ता जान जाएगा इस टेबल को, इसको छूगेगा उसको सूंघेगा। वो किसको पकड़ता है? वो गंध को पकड़ता है। कुत्ता चोर डाकू को नहीं पकड़ता। अरे बिल्कुल सही घटना बताता हूं। कुंभ मेला लगा था कहाँ? ALLAHABAD. आज से 24 साल पहले की बात बता रहा हूँ। वहाँ अब तो अगले साल फिर होने वाला है, 22-23 साल हो गए। तो वहाँ हमारे यहाँ एक नोखे जो ALLAHABAD में पुस्तक का बाइंडिंग करता है, पुस्तक का बाइंडिंग। तो वहीं क्या था, विजयन साहब, हम और वो तीनों, विजयन साहब को जानते हैं, गए मेला देखने के, कुंभ मेला में। तो एक जगह हुआ क्या, एक वो एक लगा था, तो वहाँ कुछ अपना अपना धंधा दिखाते हैं, धंधा वाले भी आते हैं, धार्मिक वाले धार्मिक धंधा दिखाते हैं, जादूगर वाले जादू धंधा दिखाते हैं। तो एक कुत्ता, एक ऐसे कैंप लगा था, उसमें 4 रुपया टिकट लेकर के अंदर जा करके उसको देख सकते। तो क्या दिखाया, वो खास बात कह दो, जो कुत्ता था ऐसे माचिस की तिल्ली कई ठो रख दिया और कहे कोई भी ऐसा आदमी हो जो इसको छू दे, तो वही तीली को उठा करके वो दिखा देता था कुत्ता, एक माचिस की तीली को। और उसके बाद उसने कहा, मालिक, कुत्ते के मालिक ने कहा जो सो दिखा रहा था, वो कहे कौन आदमी है जो नहा करके नहीं आया, उसको जा करके पकड़ो। खास बात ये बता रहा। तो हमारे साथ जो बाइंडर गया था नोखेलाल, अब तो मर गया वो नहाया नहीं था। और वहीं हम लोग साथ में गए थे, चलो घूमने का के, और वहां करके कुत्ता उसी को पकड़ लिया। तो विजयन साहब उसको पूछता है क्यों हाँ नोखे नहाए नहीं? हाँ साहब आज ठंडी बहुत थी इसलिए नहाया नहीं था। ये कुत्ते का मतलब, कुत्ते में जो गुण है, इसी प्रकार से हर प्राणी में अलग अलग महत्व है, हर प्राणियों का अलग अलग महत्व है। किसी का चमड़ी काम देता है, किसी का हड्डी काम देता है, किसी के आंख काम देता है, किसी प्राणी से और कुछ सीखते हैं, घोड़े जैसे हम चल नहीं सकते, किंतु आदमी के पास एक अद्भुत चीज है जिसको साहेब बताते हैं। तो यहाँ पर क्या है, जहिया जन्म मुक्ता, तो जन्म मुक्ता मतलब मुक्त जन्म, मुक्ति होने के जन्म में आए हो, मोक्ष भूमिका में आए हो। मुक्त जन्म मतलब मोक्ष भूमिका, मोक्ष होने की भूमिका में आए हो। तहिया हता ना कोई, तुम्हारे पास और कोई कला कौशल नहीं है, एक ही कला आपके पास है, आप मुक्त हो सकते हो। इतने इसके अतिरिक्त आपके शरीर में और कोई कला कौशल आप नहीं दिखा सकते। जो कुछ भी दिखा सकते हो यही दिखा सकते हो। छठी तुम्हारी हूं जगह, छठी का अर्थ है, यह भी शुद्ध गुजराती शब्द है। वैसे हिंदी में क्या कहेंगे, छठवीं, सातवीं, आठवीं ऐसा कहते हैं ना, या छठवां सातवां, पुरुष पुल्लिंग हो तो छठवां सातवां आठवां आठ ऐसा वाह लगता है। और गुजराती में शुद्ध छठी ही कहेंगे स्त्रीलिंग शब्द का। ये छठी क्या चीज है? छठी है छह अंक में हमको जाना पड़ेगा। हमारे पास क्या है, पांच ज्ञान इंद्रियां हैं। पांच ज्ञान इंद्रिय किसको कहते हैं? जिससे हम ज्ञान प्राप्त करते हैं, जिससे हम आंख से किसका ज्ञान प्राप्त करते हैं? कलर का, रूप का। कलर का, रूप का, आकार नहीं कह रहा हूं, कलर का कह रहा हूं। आंख से किसका करते हैं? आकार तो ऐसे छू करके भी बता देता है, अंधा है वो आकार को छू के बता देगा। आंख का काम है कलर का काम करता, देखने का काम। वो किसका काम? प्रकाश को देखता है, कलर का काम करता है। उसको क्या कहते हैं? आंख, एक ज्ञान इंद्रिय है। आंख ना हो तो हम कलर को जान सकते नहीं।
धूप को तो जान जाएंगे और ठंडी को भी जान जाएंगे, किंतु धूप कैसा होता है और अंधेला कैसा होता है उसको नहीं जानेंगे। अंधेला भी नहीं जानेगा, अंधा, धूप को भी नहीं जाने। ये किसका काम है? आंख का काम है। गंध है, ये इसका कौन करता है? नाक, इसको ज्ञान इंद्रिय कहते हैं। जीभ से क्या पता चलता है? रस का, स्वाद का। और चमड़ी से किसका पता चलता है? स्पर्श का, स्पर्श। और आंख, नाक, कान जी, और कान से क्या? शब्द का। ये पांच ज्ञान इंद्रियां हैं और पांचों ज्ञान इंद्रियां लगभग हर खानियों में होता है, हर प्राणी में होता है। वो भी देखता है। आंख छोटी बड़ी होना अलग चीज है, उसका काम है। अब जैसे कबूतर का ही कहा, कितना छोटा होगा, और बहुत से पानी मच्छर है, मच्छर इतना बड़ा है तो उसकी आंख और कितनी बड़ी होगी, फिर भी मच्छर जान जाता है मच्छरदानी में कहां पर छेद है, वो जान जाता है। ये जो विशेषता जो और प्राणी में है, आदमी के पास नहीं, आदमी के पास नहीं। ये छठी क्या चीज है फिर? साहेब कहते हैं छठी तुम्हारी पांच ज्ञान इंद्रियों से अलग ये छठा मन है। उसको यहां पर छठी शब्द लिया है, स्त्रीलिंग शब्द लिया है, इसलिए हम उसको मन को क्या कहेंगे? मनोवृत्ति। ये मनोवृत्ति में जब अहंकार जगता है, विकार जगता है, यहां पर हूं का अर्थ है अहंकार, अहंकार का अर्थ है विकार, तब बंधन चालू होता है। अब बंधन कहां से चालू हुआ? मैं प्रश्न उठाया था कि एक जिज्ञासु आता है, कबीर साहब से प्रश्न करता है, गुरुदेव आदमी का बंधन कब से बनना चालू होता है? साहेब उत्तर देते हैं कि जब तेरा जन्म हुआ था तब कोई तुम्हारे पास कोई बंधन वाला काम नहीं था। बंधन वाला काम ही नहीं कर सकता है, बच्चा जन्म है तो ना काम है, ना क्रोध है, ना लोभ है, ना मोह है, कुछ भी नहीं है। किंतु छठी जब धीरे धीरे आगे बढ़ा, सारे मन इंद्रियों का जब काम करना चालू कर दिया, सब एकदम प्रौढ़, हाँ पुख्ता हो गए। पुख्ता मतलब बिल्कुल जवान हो गए। जैसे जैसे बढ़ता जाता है वैसे वैसे उसके विकार बढ़ते जाते हैं। छोटा बच्चा है, छोटा बच्चा बिल्कुल 4-6 महीना का है, कुछ भी उसके हाथ में दो तो एक ही काम वो जानता है। क्या काम जानता है जानते हो? खाना। तो कुछ भी दो वो केवल पहले मुंह में डालेगा, चाहे खिलौना को दो, चाहे कपड़े को दो, चाहे कुछ भी दे दो ना, उसके हाथ में आएगा, कहाँ जाएगा वो? मुंह। अच्छा, मुंह कहाँ पर है उसको पता चल गया, छोटा बच्चा है।
हाथ उठाता है और इधर उधर कहीं नहीं ले जाता है, कहाँ ले जाता है? मुंह में। उसको कोई नहीं, किसी ने बताया क्या मुंह कहाँ पर है, सिखाया क्या? नहीं, किंतु जान गया कहाँ पर है मुंह। वो एक ही स्वाद जाना है, और जैसे बढ़ता जाता है फिर सुनने वाली चीज सुनता है, कोई पापा मम्मी, धीरे धीरे उसको देखता है, फिर और जो खिलौने में उसका मन लगता है, आगे बढ़ता जाता है उसका, उसी में बढ़ता जाना मतलब आगे विषयों को जानते जाता है, उसको परखते जाता है और उसका मन उसमें बंधता जाता है, लगता जाता है। तो साहेब कहते हैं जैसे तुम्हारे पांच ज्ञान इंद्रियों से ऊपर छठा मन, अब छठा मन कब काम करेगा? <clears throat> छठा मन काम करता है जब पूरे जागृत हो गए, पूरे सीख गए, हर इंद्रिय आपका जब काम करने लग गया, तभी जो छठा है मनोवृत्ति है, उससे आदमी का विकार चालू चालू हो जाता है। साहेब कहते हैं ये छठी तुम्हारी हूँ जगह, जो छठा है मनोवृत्ति है, मन में गलत सोचना ही आदमी को बंधन बनाता है। मैं पहले कहा था कि मनोविकार सब में है, काम है, क्रोध है, लोभ है, मोह है, राग है, द्वेष है, हर प्राणी में है। भय भी है, जो षठ पशु धर्म नहीं कहा जाता है, छाजन भोजन भय निद्रा मोह, ये जो छाजन भोजन भय हर प्राणी में है, हर प्राणियों को जरूरत है सबको, किंतु भय जो होता है, भय हर प्राणी में है। कुत्ता भी है, लाठी देख करके सावचेत हो जाता है। किसी भी अवरोध को अपने चींटी के सामने ऐसे उंगली रख दो तो वो भी साइड में हो जाएगा। वो सब अपने हित कौन है अहित कौन है इसको जानता है। किंतु आदमी, जब आदमी के यहाँ पर शिक्षा हो रही है, आदमी की छठी क्या है? मनोवृत्ति। मनोवृत्ति में जब गलत सोचने लगोगे कि दुख होना चालू हो जाएगा। कैसे बनता है? एक छोटा सा उदाहरण है। एक पिता है, उसके दो बच्चे थे। बड़े वाले को एक चॉकलेट देता है, चॉकलेट उसको कहता है कैसा है बेटा? अरे क्या फर्स्ट क्लास, एकदम फर्स्ट क्लास है, और चॉकलेट आपने दिया है, कैसे बढ़िया आनंद आ रहा है, एकदम खूब बढ़िया। अच्छा, तो उसका दूसरा लड़का वहीं पर आया, छोटा वाला, उसको दो चॉकलेट दे दिए, दो चॉकलेट। अब उसके बाद वो तो दो लिया, वो अपना चला गया। अब फिर बड़े वाले को फिर पूछता है अब कैसे लग रहा है? पहले तो बिल्कुल चेहरा उतर गया, मुझे एक दिया और उनको दो दे दिया। क्या पिताजी पूछते हो, अब तो बहुत बेकार लग रहा है। क्या क्यों बेकार लग रहा है? आपने मुझे एक दिया और उसको दो दे दिया छोटे को। यही मनोवृत्ति है, यही मनोवृत्ति। चॉकलेट खाया था उसका, उसको पहले तो सुख में रहा क्योंकि अकेले को मिला था, और जब दूसरे को, दूसरे भाई उसी का भाई है, जबकि उसको दिया तो ठीक है बढ़िया, ऐसा नहीं, सोचने लगा उनको दो हो गया। मनोवृत्ति यहीं से चालू। जहां पर दो मनोवृत्ति होती है वो आदमी को दुख बनाता है, दुखी करता है। बहुत दुख दुख की खानी तब बची हो जब राम ही जानी। वहां पर भी साहब ने यही सबका मनोवृत्ति का जो हम विश्लेषण करेंगे, जो हम गलत सोचेंगे, गलत करेंगे, गलत विचारेंगे, तो वहीं से हमारा बंधन चालू होगा। ये छठी का एक दूसरा अर्थ भी हमारे महात्मा लोग कहते हैं कि छठी मतलब हंस भूमिका। हंस भूमिका, ये हंस भूमिका क्या चीज है? पांच अन्नमय कोश, ये जो हमारी जो अन्नमय कोश है, प्राणमय कोश है, मनोमय कोश है, ज्ञानमय कोश है और आनंदमय कोश, ये पांच कोश माना गया है। इससे अलग क्या है? हंस भूमिका। हंस भूमिका का अर्थ होता है जो जितने भी सद्गुण सदाचार है उसका समुच्चय। ये किसके पास है? आदमी के पास है, और किसी प्राणी के पास नहीं है। आदमी में आदमी दया कर सकता है, क्षमा कर सकता है। मैं पहले ही बताया, जो मनोविकार है वो सब प्राणी में होगा, किंतु जो सद्गुण सदाचार है सब प्राणी में नहीं होगा। उसका स्वभाव है, उसका वो स्वभावगत जिएगा, वो दान कभी नहीं कर सकता है और प्राणी, क्योंकि कमाता ही नहीं, वो कमाता नहीं। पशु है, चारा खाता है, किंतु चारा पैदा नहीं कर सकता है, आपका पैदा हुआ करता। पक्षी है, दाना चुगता है, किंतु दाना पैदा नहीं करता है। हर प्राणी पानी पीता है, किंतु पानी निकाल नहीं सकता है। ये सब आदमी के पास है। आदमी में इतनी विशेषता है कि वो मनोविकारों को दूर भी कर सकता है, मनोविकारों में डूब सकता है। ये स्वतंत्र भूमिका, इसलिए स्वतंत्र कहा गया। अन्य प्राणियों में क्या है? व्यवस्था है। कुत्ता हजार चाहते हुए भी अपना कल्याण नहीं कर सकता है। वैसे यहाँ एक भारतीय परंपरा में ही अभी अभी एक सिद्धांत है, बहुत उसका चारों तरफ विकास भी है, चारों तरफ उसका प्रचार भी है। वो कहता है मनुष्य मनुष्य ही होता है, कुत्ता कुत्ता ही होता है, गधा गधा होता है, घोड़ा घोड़ा होता है। फिर उसको कैसे अपने कर्मों का फल भोगेगा? कहे अपने अपने कर्मों के अनुसार वो भी फल भोग रहा है। किंतु भारतीय परंपरा, पूरी भारतीय परंपरा ये मानती है कि चार खानी हैं और चारों खानियों में ये जीव भटकता है। हाँ, कब हो हमारे कबीर साहब तो कहा ही है, और दूसरे कहते हैं कि ना कहते हो उसको साइड कर दो। कबहू को ऊंचे कबहू के नीचे स्वर्ग भूत ले जाए। कभी ऊंची खाने में कभी नीची खाने में, स्वर्गीय कभी स्वर्गीय आनंद लेता है तो कभी नरक में भोगता है। ये आदमी में है। तो और खानियों में क्या है, वो दान नहीं कर सकता है, धर्म नहीं कर सकता है, किसी के ऊपर दया नहीं कर सकता है। हाँ, उसके अंदर मोह तो होगा, मोह अलग चीज है और दया अलग चीज है। मोह जैसे अपने प्राणी से जो शेरनी है वो भी अपने बच्चे को पालन करता है। ये जो गौरैया पक्षी है, कबूतर के छोड़ और जितने पक्षी है वो सब मांसाहारी छोटे छोटे जीवों को खा जाता है। गौरैया पक्षी जो ये ब्राह्मण पक्षी अब तो बहुत कम दिखने लग गया, पता नहीं कारण क्या है, वैज्ञानिक लोग उसको बताएंगे, नहीं तो पहले बहुत था। वो क्या है, वो दया नहीं करता है, वो अपने बच्चे को पालता है। पालना मोह का काम है, पालना मोह का काम है। आदमी क्या है, पालता भी और मोह करता चला जाता है। आदमी का मोह बड़ा दृढ़ होता है। आओ, अपने बच्चे को तो पाल लिया, अब बच्चे बच्चे को पालेंगे, उसके बाद फिर बच्चे बच्चे को पालेंगे, इतनी लंबा चलता है आदमी का। क्योंकि आदमी का क्या है, समाज के रूप में जीता है, सामाजिक प्राणी है, एक दूसरे के सहकार से जीते हैं। अन्य जो प्राणी हैं वो जब तक है तब तक कुछ सहकार करेंगे, उसके बाद फिर सहकार करता नहीं है। हाँ, उसमें कम्युनिटी है, जैसे ये जो शहद की मक्खी जो होता है, मधुमक्खी, बहुत उसमें एकता है। हाँ, किसी को छेड़ करके देखो और मधुमक्खी को छेड़ करके देखो, पता चल जाएगा। हाँ, ऐसा झूमेगा कि वो छोड़ेगा। और वही एकता उसको बचा करके रखता है, और उसी एकता से ऐसा मधु तैयार करता है जो है अमृत। अमृत का काम वो करता है। खास बात यह है कि अन्य प्राणियों में मनोविकार तो है सभी प्राणी में, किंतु अपने मनोविकारों को दूर करने का काम वो नहीं कर सकता। वो कौन कर सकता है? मनुष्य करता है, क्योंकि छठी भूमिका है उसके पास। वो छठी भूमिका क्या है? हंस भूमिका। हंस भूमिका में आकर के आप मनोविकारों को दूर कर सकते हैं और अपना कल्याण कर सकते हैं। साहब कहते हैं तू कहाँ चला बिगोय, इतना सुंदर अवसर मिला हुआ है। बिगोय का मतलब होता है उसको खो करके। किसको खो करके? जो ये अवसर मिला हुआ है, इस अवसर को खो करके तुम कहाँ जा रहे हो? मतलब ये मनुष्य का जीवन जो मिला हुआ है ये किसके लिए है? मुक्त जन्म, मुक्ति पाने के लिए मिला है, स्वतंत्र जीवन मिला है, मोक्ष भूमिका है। यहाँ हम अपना कल्याण कर सकते हैं, दूसरे खाने में अपना कल्याण कर सकता नहीं। उसमें महाविवशता है। जितने भी प्राणी हैं एक बार वश में हो जाता है तो उसको छोड़ नहीं पाता है। मनुष्य में इतनी क्षमता है, घोड़े जैसे चल तो नहीं सकता है, किंतु घोड़े का सवारी कर लेता है। हाथी जैसे उसके पास बल नहीं है, किंतु हाथी को भी अपने वश में कर लेता है। बंदर को भी अपने वश में, बंदर जैसे फटफट चढ़ के ऊपर नहीं उड़ सकता, कूद सकता, किंतु बंदर को भी अपने वश में। दुनिया का हर प्राणी यदि आज परेशान है तो आदमी से है। किंतु आदमी में ये भी विशेषता है, साहब यहाँ खाली उसके मनोविकार को ही नहीं बता रहे हैं, साहब यहाँ पर कहते तुम्हारे में इतनी विशेषता, इतनी विशेषता है कि तुम अपना कल्याण कर सकते हो, दूसरा प्राणी नहीं कर सकता है। इस कल्याण की भूमिका को छोड़ करके कहाँ जा रहे हो, क्यों भटक रहे हो? तो इसका तीन अर्थ मैं बताया। एक अर्थ बताया जहिया मतलब जब ये मनुष्य जन्म लेता है तो इसके पास क्या होता है? कोई मनोविकार होता नहीं है। वो मनोविकार नहीं होता है, सारे मनोविकार, एक भी मनोविकार नहीं होता। मनोविकार आता कैसे है? वो छठी मनोवृत्ति जब तंदुरुस्त विचारने लग जाता है, जितना विचार होता है उसका गलत विचार होते होते मनोवृत्ति बनती है, और जितना मनोवृत्ति बनती जाती है उतना हमारा बंधन बनता चला जाता है। दूसरा इसका अर्थ है कि मुक्त जन्म मतलब जन्म मुक्त मतलब मुक्त जन्म, मुक्त होने की भूमिका में हो, स्वतंत्र होने की भूमिका में हो। यहाँ आकर के आप अपने स्वतंत्रता व्यवस्था कुछ भी नहीं है आपके पास, बिल्कुल स्वतंत्र हो, जैसा बनना चाहो वैसा बन सकते हो, कोई आपको बांध सकता नहीं है।
और वो कब होगा? जब छठी भूमिका में आओगे तब होगा। वो कौन है? हंस भूमिका। हंस भूमिका मतलब दया, धर्म। ये जो हंस भूमिका में जो 5 8 तत्व महातत्व जो कहते हैं ना, दया, क्षमा, शील, धैर्य, विचार, स्वरूप ज्ञान, वैराग, गुरु भक्ति, ये दूसरा प्राणी नहीं कर सकता। ये कौन करेगा? मनुष्य करता। अब मनुष्य में इतनी क्षमता, इसलिए आप देखे होंगे दुनिया का जितना विकास किया है वो मनुष्य किया है, और कोई प्राणी नहीं। शेर को भी पता है जंगल में है, यदि पानी नहीं है जंगल में और उसको प्यास लगी है, तब कहाँ जाएगा वो? जंगल में तो भटक जाएगा, नहीं मिलेगा, तो बस्ती में आ जाता है। कई बार आप सुने होंगे अमुक बस्ती में शेर और दीपड़ा आ गया, ऐसा सुने होंगे। वो कहाँ आ जाता है? मनुष्य के बीच में आता है। अब मनुष्य उसको अपने प्यार से बहुत प्राणियों को बस में भी कर लेता है। शेर को भी पालता है ना, कुत्ता जो है वो हिंसक प्राणी है, किंतु उसको भी पाल लेता है, अपने बस में कर लेता है। सांप को अपने बस में कर लेता है, अनेक प्राणियों को बस में कर लेता है। इसके पास इतनी कला कौशल है। कौन सा कला कौशल है? खोपड़ी का, माइंड का। इंद्रियों में नहीं है, इंद्रियों में इतनी क्षमता नहीं है। तो साहब कहते हैं ये हंस भूमिका को जागृत करो और ये हंस भूमिका में आकर के आप अपना कल्याण कर सकते हो, किंतु कल्याण की भूमिका में आकर के इसको खो करके कहाँ जा रहे हो? इसलिए इसको आप सही ढंग से इसका उपयोग करो। आगे अब प्रश्न होता है, एक जिज्ञासु कहता है, गुरुदेव जिंदगी में जितना मुझे बंधन बनाना था वो तो बंध गया, अब ये बंधन कटेगा कैसे? जिज्ञासु पूछता है। तो गुरुदेव जो उसको उत्तर देते हैं कि बंधन कटता है हंस भूमिका मतलब अपने आप को जानो, स्वरूप को जानो। जब स्वरूप को जानेंगे, आत्मज्ञान प्राप्त करेंगे। आत्मज्ञान बिना नर भटके कोई मथुरा कोई काशी। तब वो जिज्ञासु है, वो मुमुक्षु है, वो कबीर साहब से प्रश्न करता है, गुरुदेव मुझे आत्मज्ञान दीजिए। प्रश्न क्या है अब? मुझे आत्मज्ञान दीजिए। तब कबीर साहब दूसरी साखी कहते हैं, आत्मज्ञान का जिज्ञा मुमुक्षु है, वो मुक्ति चाहता है, वो कबीर साहब के पास जाकर के निवेदन करता है, हे गुरुदेव मुझे आत्मज्ञान दीजिए। उसी आत्मज्ञान को क्या कहते हैं साहब ने यहाँ पर निज तत्व कहा। शब्द हमारा तू शब्द का सुनमत जाहु सरक, जो चाहो निज तत्व को तो शब्द ही लेहु PARAKh. साहब कहते हैं शब्द हमारा तू शब्द का, तू शब्द कहा है, इसका मतलब सामने कोई KABIR साहब के पास बैठे हैं। भैया तुम मेरे शब्द को जानना चाहते हो, शब्द हमारा तू शब्द का, जो मेरा शब्द है, मेरे जो विचार है, उसको तुम जानना चाहते हो, समझना चाहते हो, सुनना चाहते हो, तो दो शर्त है। दो शर्त क्या है? ये पहली शर्त है सुन करके सरकना मत। सरकना मतलब खिसक मत जाना, ए भाई ये मेरे बस की बात नहीं है, ऐसा मत कहना। और दूसरे शर्त क्या है? शब्द ही लेहू PARAKH. ये खास है, यहां भी जितने लोग बैठे हैं जो सुनने आएंगे उसको दो शर्त है। एक तो सुन रहे हो उसको स्वीकारना, उसको खिसक मत जाना। और दूसरा शर्त क्या है कि जो बातें बताई जा रही है उस पर विवेक करना, PARAKh करना, समझना। तो साहब यहाँ कह रहे हैं शब्द हमारा तू शब्द का, ऐ जिज्ञासु, ऐ मुमुक्षु, ऐ भगत, यदि तुम मेरी बातों को समझना चाहते हो, मेरे विचारों को जानना चाहते हो, मेरे शब्दों को सुनना चाहते हो, तो क्या है? सुन करके सरकना। ज़्यादातर हम सुनते कम नहीं है, बहुत सुनते हैं, किंतु सुन करके हम अपने आप को चाहे आलसवश कहो, आलस बहुत बड़ा हमारे लिए दोष तो है ही, आलस बस कहो, या तो फिर हम उसको छोड़ना नहीं चाहते हैं, मोहवश कहो, लोभवश कहो, विकारवश कहो, हम उसको करना नहीं चाहते। साहब कहते सुन करके सरकना मत। और दूसरी बात है जो चाहो निज तत्व, निज तत्व का ज्ञान यदि पाना चाहते हो, चाहो शब्द है, चाहो क्या चाहते हो? निज तत्व का ज्ञान पाना चाहते हो। निज तत्व मतलब खुद तत्व, जो शुरू में मैं कहा था उसको क्या कहते हैं KABIR साहब? अंतर ज्योति। उसी अंतर ज्योति को बिल्कुल 2-4 मिनट में पूरा करता हूं। अंतर ज्योति को KABIR साहब ने कहा वही निज तत्व है, वही चेतन तत्व है, वही आत्म तत्व है, वही ज्ञान तत्व है। तो ज्ञान तत्व को यदि तुम समझना चाहते हो, देखो एक पर तत्व है और एक स्वतत्व है। स्व मतलब निज तत्व। पर तत्व में क्या आता है? जितने भी प्राणी पदार्थ है वो पर तत्व है। जो प्राणी पदार्थ कितने तत्वों से बना हुआ है? 5 तत्वों से, मिट्टी, पानी, आग, हवा, आकाश। ये पांचों तत्वों से जितना बना हुआ है वो कौन है? वो पर तत्व है। ये शरीर भी हमारा, शरीर है ये पर तत्वों से बना हुआ है, अंदर में कौन बैठा हुआ है? निज तत्व बैठा हुआ है। शरीर मन जो चेतन है उसके अतिरिक्त जितने भी हैं सब जड़ है। केवल चेतन चेतन है, चेतन के सिवा और कोई चेतन नहीं। चेतन के अतिरिक्त और जितने पदार्थ हैं सब जड़ है, और जड़ की अपनी एक क्रिया हो रही है, चेतन की अपनी क्रिया है, चेतन के अपने कर्म है। देखिए कर्म और क्रिया में अंतर इतना ही है, जो स्वतः हो रहा है वो क्रिया है, और जो आपके निर्देश से हो रहा है वो कर्म है। श्वास स्वतः चल रहा है वो क्रिया है, किंतु वही जब प्राणायाम करने लग जाते हो तब वो कर्म में आ गया, क्योंकि आप श्वास को रोक भी रहे हो, अमुक समय छोड़ भी रहे हो। जो हमारा जो ब्लड सर्कुलेशन चल रहा है ब्लड का हृदय से, वो क्या है? वो क्रिया है, आप उसमें आपके कोई बस नहीं है। हमारे बाल पक गए, कौन पकाना चाहता है बाल को, किंतु बाल पक गए, बाल झड़ने लग जाते हैं। किसी का सिर चंदा थोड़े कोई होना चाहता है, बाल झड़ने लग गए। ये सब क्या है? ये क्रिया है, शरीर की क्रिया। हम रोटी खाते हैं, रोटी हम क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए, ये हमारे कर्म हुआ। किंतु रोटी कैसे पचना है, और रोटी खाते हैं और वो कहाँ पर खून बन गया, पेशाब बन गया, और सब बन गया, टट्टी पेशाब बन गया, हाड़ मांस बन गया, ये सब क्या है? क्रिया है। वो किसकी क्रिया है? जड़ तत्वों की क्रिया है। निज तत्व क्या है? उन जड़ तत्वों को जानना, समझना, अपने को समझना, संसार को समझना, वो चेतन है, उसके बारे में ज्ञान प्राप्त करना, वो निज तत्व है। साहब कहते हो निज तत्व का ज्ञान प्राप्त करना चाहते हो तो उसके लिए खास, उसके लिए औजार है शब्द ही लेहु PARAKH. शब्दों को परखना पड़ेगा, क्योंकि निज तत्व के लिए भी अनेक अनेक लोगों में अलग अलग धारणाएं हैं। कोई कहता है आत्मा तो सर्वत्र व्याप्त है, ऐसे भी सिद्धांत है जो कहता है सर्वत्र व्याप्त है। ऐसे तीन सिद्धांत में पूरा कर दिया जाता है। एक होता है कि जड़ ही जड़ है और कुछ नहीं, जड़ ही जड़ है, उसको कहते हैं जड़ाद्वैतवाद। जड़ अद्वैत, जड़ के सिवा और कुछ नहीं है, उसको भौतिकवादी कहते हैं। उसी को भौतिक पदार्थों को ही सब कुछ मानने वाले को भौतिकवाद, जड़ाद्वैतवाद कहते हैं। और दूसरा मानने वाला क्या है? चेतनाद्वैतवाद। चेतन ही चेतन है, ब्रह्म ही ब्रह्म है, आत्मा ही आत्मा है। ये जो दिखाई दे रहा है क्या है? ये तो उसकी परछाई है। और तीसरा है जो KABIR साहब का विचार है, वो है विवेकवाद।
विवेकवाद मतलब जड़ भी है और चेतन भी। हम जड़ को भी देख रहे हैं और चेतन को भी देख रहे हैं। तो आत्म तत्व का ज्ञान होने का मतलब होता है खुद को जानना। निज तत्व का बोध होने का मतलब है खुद को। वो कब जानोगे? जब विवेक करोगे। सूरत में था तो एक बार ये हमारे खास सज्जन हैं, मित्र हैं, और वो आते जाते रहते हैं सूरत आश्रम में, किंतु उसकी विचारधारा आत्मा परमात्मा को नहीं मानता, आत्मा भी नहीं मानता, परमात्मा भी नहीं मानता। ऐसे शाम हुआ तो लाइट जलाया गया, लाइट, तो वो भाई कहता है रहा शाम को, तो देखो इसमें भी तो चेतन है, इसमें भी तो चेतन है, देखो प्रकाश हो गया। मैंने उसको कहा भाई आप चेतन क्या है इसकी व्याख्या नहीं जान पाए, चेतन किसे कहते हैं इसको आप नहीं जान पाए। आप विचार करो। अब देखिए कैसे जानेंगे विचार से? विचार करना पड़ेगा। क्या विचार करना है? वो जो लाइट जला, ट्यूब लाइट, मैंने उसको कहा ये ट्यूब लाइट है मेरे भाई, वो आपको जानता है क्या कि हाँ आप खड़े हैं मैं खड़ा हूं, ऐसा जानता है क्या? नहीं। और आप? हाँ मैं तो जान गया कि ट्यूबलाइट जल, तो आप चेतन है, वो ट्यूबलाइट चेतन नहीं, वो जड़ है। यही विचार, इसी विचार को KABIR साहब ने PARAKh कहा है। और KABIR का पूरा सिद्धांत PARAKH सिद्धांत है। PARAKh करो, PARAKh करो, PARAKh करो, ऐसे मान ना लो, ये खास सिद्धांत। तो साहब यहाँ कहते हैं कि आत्मज्ञान यदि पाना चाहते हो तो PARAKh करना पड़ेगा, शब्दों को परखना पड़ेगा, चाहे ज्ञानी चाहे महात्मा बैठे हो, चाहे जो बैठे हो, बड़े बड़े व्यासपीठ पर भी बैठ करके झूठी बातें कह सकते हैं, उसको परखना पड़ेगा। कोई तो आजकल कह रहा है बहुत लाखों की भीड़ हो रही है उनकी सभा में, और कह रहे हैं पर बहुत पढ़ने वढ़ने की जरूरत नहीं है, ये बेल पत्ते का 3 पत्ता ले आना और अमुक ले आना और उसमें चढ़ा देना शिवलिंग में, बस आपको बिल्कुल पास ही हो जाओगे। क्या सचमुच ऐसा पास हो जाता है कोई? नहीं हो सकता है। एक एक चीज को परखो तो खास है। जो सर्वाहों को जाने सो तो सर्वाहों से न्यारो रहे, सोई गुरु रूप निज PARAKh लखायो। जो गुरु होते हैं, संत होते हैं, सदगुरु होते हैं, वो PARAKh करके हमको बताते हैं कि सबको जानने वाला सबसे अलग होता है। संसार को जानने वाला संसार से अलग होता है, पदार्थ को जानने वाला पदार्थ से अलग होता है।
और इसकी व्याख्या फिर कबीर साहब आगे की साखी में वो आत्म तत्व क्या है उसकी पूरी व्याख्या करते हैं। आज दो साखी पर चर्चा हुई। पहली साखी है जहिया जन्म मुक्ता हता तहिया हता न कोय, छठी तुम्हारी हूँ जगह तू कह चला बिगोय। जब ये जीव जन्म लिया था तब इसके पास कोई मनोविकार नहीं था। मनोविकार बाद में आया, सुन सुन करके देख देख करके जब हमारी मनोवृत्ति तंदुरुस्त हो गई, उसके बाद फिर जैसे देखते गए बढ़ाते गए। छोटे बच्चों में काम विकार नहीं आएगा। जैसे जैसे हर इंद्रियां मजबूत होती जाती है, तंदुरुस्त होती जाती है और धीरे धीरे जितनी जिम्मेदारियां बढ़ती जाती है वैसे मोह माया मनोविकार बढ़ता चला जाता है। और उससे छूटने का एक हमारे पास स्वतंत्र भूमिका है, वो कौन सा है? हंस भूमिका। यहाँ हम दया कर सकते हैं, क्षमा कर सकते हैं और लोगों की सेवा कर सकते हैं, गुरु भक्ति कर सकते हैं, बैराग कर सकते हैं, धैर्य धारण कर सकते हैं, एक एक चीज़ों को विचार कर सकते हैं, दान धर्म करके अपना सत्कर्म बना सकते हैं। ये स्वतंत्र भूमिका मनुष्य जीवन में है। इस अवसर को खो करके कहीं जाना नहीं चाहिए। इसका रास्ता क्या है? कर्मों को काटने का रास्ता एक ही रास्ता है, वो क्या है? आत्मज्ञान। आत्मज्ञान पाने के लिए जिज्ञासु कबीर साहब के पास जाते हैं, प्रश्न करते हैं और कहते हैं गुरुदेव मुझे आत्मज्ञान दीजिए। कबीर साहब दो शर्त रखते हैं, मैं ज्ञान देने के लिए तैयार हूँ, किंतु क्या है? पहली शर्त है सुन करके सरकना मत और सुन करके सब चीज को मान मत लेना, एक एक चीज को परखना। जब परखोगे परखोगे तब तुमको आत्मज्ञान होगा। और आत्मज्ञान अब क्या है, आगे साहेब पूरे तीसरी साखी से अपनी ज्ञान की छठी बिल्कुल बिखेरते हैं और समय में उसकी चर्चा करेंगे। यहीं पर अपनी वाणी को आज विराम देते हैं। बोलिए सदगुरु देव की जय। आखिरी में हमारे PARAKH सिद्धांत में समापन में एक वंदना की जाती है, उसको हर मीटिंग में करेंगे तो अच्छा रहेगा। वंदनीय गुरुदेव तुम, वंदनीय गुरुदेव, वंदनीय गुरुदेव तुमको, वंदनीय गुरुदेव।
काल जाल के फंदा भारी, PARAKH लखाए भेव तुमको वंदन गुरुदेव, वंदन है गुरुदेव तुमको वंदन है गुरुदेव। वेद शास्त्र सब खोजत, मर्म न जानत केव तुमको वंदन है गुरुदेव, वंदन है गुरुदेव तुमको वंदन है गुरुदेव। गुरु समान और को दात, ताकि करिय सेव तुमको वंदन है गुरुदेव, वंदन है गुरुदेव तुमको वंदन है गुरुदेव। साहेब कबीर अभय पद दाता, साहेब कबीर अभय पद दाता, पूर्ण PARAKH समय व तुमको वंदन है, वंदन है गुरुदेव तुमको वंदन है गुरुदेव। साहेब बंदगी, साहेब बंदगी, साहेब। बोलिए सदगुरुदेव की जय।